Welcome back guys, स्वागत है आपका एक बार फिर से MSc maths classes के यूट्यूब चैनल पे। प्यारे साथियों, एडवांस न्यूमेरिकल एनालिसिस जो कि MSc mathematics final year का पेपर है के बारे में अपन 2022 के most important questions की जो सीरीज है उसको डिस्कस करेंगे। ठीक है साथियों, तो सबसे पहले अपन यूनिट फर्स्ट के बारे में डिस्कस करते हैं। यूनिट फर्स्ट जो है इसमें आपके पास मात्र 4 मेथड आपको गिवन है। इन चारों मेथड को आपको ढंग से पढ़ना है और इन पर बेस्ड एक एक एग्जाम्पल कर लेना है। Integration method, Muller method, Chebyshev method, Newton Raphson method. इनके मेथड्स जो हैं वो भी आपको आने चाहिए, प्लस इन पर एक एक एग्जाम्पल आपको 101% करने। कोई भी दो मेथड आपको आपके एग्जाम में देखने को मिल जाएंगे। ठीक है, एग्जाम्पल जो है वो बहुत ही सावधानीपूर्वक करना है। ज़रूरी नहीं है कि आप जो एग्जाम्पल पढ़ के जाओ वही एग्जाम्पल आपको पेपर के अंदर मिले। एग्जाम्पल कैसा भी हो सकता है, लेकिन तरीका वही होगा। एग्जामिनर आपको पर्सनली बोलेगा using Muller method, using Newton Raphson method, okay. और इस प्रकार से आपको आपके जो क्वेश्चन हैं वो क्या करने हैं, सोल्व करने हैं। तो यूनिट फर्स्ट का सिर्फ इतना सा काम था। चार मेथड हैं, चार में से चारों के चारों मेथड आप पढ़ना चाहो तो आपकी मर्जी है, अदरवाइज आप तीन पढ़ लीजिए। समझ रहे हो भाई, तीन पढ़ लोगे तो कोई दो ऐसे मेथड होंगे जहाँ पर आपका क्वेश्चन फंस जाएगा। यानी कि एक यूनिट फर्स्ट से question number 1 part A B, question number 2 part A B आएगा। अगर एक क्वेश्चन हट भी जाता है, अगर आप इसमें से किसी एक मेथड को छोड़ भी देते हैं, तो एक क्वेश्चन तो ऐसा होगा जिसके अंदर आपको दो मेथड मिल जाएंगे। ओके, चारों मेथड्स पे क्वेश्चन पूछता है, इस चीज़ को ध्यान में रखना है। तो एग्जाम्पल बहुत ही ध्यानपूर्वक आपको करना है। उसके बाद में मैं बात करूंगा यूनिट थर्ड के बारे में। यूनिट थर्ड में आपको तीन मेथड जो यहाँ पर गिवन है, इन तीनों मेथड्स के को करना है, प्लस इन पर बेस्ड एक एक एग्जाम्पल आपको करना है। ठीक है, और मैंने मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल जो है वो यहाँ पर आपको बताने की कोशिश की है। मैं उम्मीद करता हूँ कि वो एग्जाम्पल फंस जाएंगे आपके एग्जाम में। जैसे पावर मेथड, तो पावर मेथड का एग्जाम्पल मैंने आपको यहाँ पर सामने दे रखा है, -15 4 3 10 -12 6 20 -4 और 2। ये एक मैट्रिक्स है और इस मैट्रिक्स से आपको आइगन वैल्यू और आइगन वेक्टर जो है वो बताना है पावर मेथड को काम में लेते हुए। ठीक है, पहली चीज़ तो यह है कि आपको मेथड्स के बारे में पता होना चाहिए। एग्जामिनर आपसे मेथड पूछता है, मेथड भी पूछता है, एग्जाम्पल तो पूछता ही पूछता है, उस पर मेथड भी पूछता है। ठीक है, सीधा बोल देगा define power method, define Jacobi method, इस तरीके से। ठीक है, तो जोकोबी मेथड हो गया और गिवन मेथड हो गया। तो ये तीनों मेथड्स आपको रटे हुए होने चाहिए। पावर मेथड का एग्जाम्पल मैंने आपको बता दिया है। क्वेश्चन नंबर 4 जो है इसमें कहा कि compute the largest eigen value and eigen vector for a matrix A equal to 3 -1 0, -1 2 -1 0 -1 और 3 के लिए आपको सबसे बड़ी आइगन वैल्यू और आइगन वेक्टर के बारे में बताना है। क्वेश्चन नंबर 5 में देखो क्या कहा कि using Jacobi method find the eigen value and eigen vector of a matrix A बराबर ये, तो ये तो एक क्वेश्चन है, ठीक है। 2 -1 0 -1 2 -1 0 -1 और 2, ये तो एक क्वेश्चन हो गया। उसके बाद में मैंने यहाँ पर और लिख के एक मैट्रिक्स और दे रखी है आपको 1 √3 4 √3 4 √3 4 √3 1, है ना। ये अलग है, ये मैट्रिक्स अलग है और इस मैट्रिक्स के लिए आपको जोकोबी मेथड को काम में लेते हुए आइगन वैल्यू और आइगन वेक्टर जो है वो बताने हैं, ठीक है। तो दो एग्जाम्पल आपको जोकोबी मेथड में मैंने बता दिए हैं। उसके बाद में गिवन मेथड पर मैंने आपको यहाँ पर मैट्रिक्स दे रखी है, तो इस पर एक क्वेश्चन जो है ये है। तरीका आपको आना चाहिए, मैट्रिक्स कोई भी हो सकती है, आप समझ रहे हो ना, ठीक वैसे ही। क्वेश्चन नंबर 7 पर जो है मैंने आपको एक मैट्रिक्स दे रखी है और इस मैट्रिक्स में आपको कोई भी मेथड काम में नहीं लेना है, सिर्फ यहाँ पर आइगन वैल्यू और आइगन वेक्टर जो है वो ही बताने हैं, कोई मेथड नहीं काम में लेना है। तो आपकी इच्छा के अनुसार अगर एग्जामिनर बोल देता है कि इस मेथड को काम में लेते हुए आइगन वैल्यू और आइगन वेक्टर बताइए तो बात अलग है, और अगर नहीं बोलता है तो फिर आपको सिंपली आप कोई भी मेथड यूज करके और आइगन वैल्यू और आइगन वेक्टर जो यहाँ पर बता सकते हैं। आगे समझ। उसके बाद बात करते हैं यूनिट 4 के बारे में। यूनिट 4 में Taylor series method, Picard method, Runge Kutta second order method, ये तीन मेथड है। इन तीनों मेथड्स को आपको करना है, इन पर बेस्ड एग्जाम्पल करने हैं। अब यहाँ पर मैंने एग्जाम्पल इसलिए नहीं बताए क्योंकि एग्जामिनर जो है वो कभी कभी आउट ऑफ रेंज चला जाता है, भावनाओं में बह जाता है वो, है ना। तो वो क्या करता है कि कैसा भी एग्जाम्पल जो है आपके सामने बना करके रख देगा, तो आपको मेथड का पता होना चाहिए। जैसे टेलर सीरीज मेथड है तो टेलर सीरीज के बारे में आपको पता होना चाहिए कि ये कैसे सोल्व होती है। और बस फ़र्क कुछ नहीं है, फ़र्क इतना है कि यहाँ पर टेलर सीरीज़ की बजाय वहाँ पर एक क्वेश्चन लिखेगा कि यूजिंग टेलर सीरीज मेथड, और आपको क्वेश्चन दे देगा और उस टेलर सीरीज मेथड को काम में लेते हुए आपको उस क्वेश्चन को सॉल्व आउट करना है। तो इन पर बेस्ट एक एक एग्जाम्पल आप यहाँ से कर सकते हैं। आप अपनी इच्छा से कोई भी 2 यूनिट यहाँ पर कंप्लीट कर लीजिए, आपका काम हो जाएगा। ठीक है साथियों, तो मैंने अपना बेस्ट जो है यहाँ पर आपको देने की कोशिश की है। इस प्रकार अपने 4 पेपर जो हैं वो कंप्लीट हो जाते हैं, कंपलसरी पेपर फर्स्ट और सेकंड। उसके बाद में मैंने आपको इंटीग्रल इक्वेशन और इंटीग्रल ट्रांसफॉर्मेशन वाला जो पेपर है वो बता दिया है, और उसके बाद में एडवांस न्यूमेरिकल एनालिसिस वाला जो पेपर है यहाँ पर इसके most important question यहाँ पे बता दिए हैं। अब मैंने आपको कंटिन्यूअम मैकेनिक्स जो है उसकी लगभग 3 यूनिट कंप्लीट करवा दी हैं, तो आप उनमें से कोई 2 यूनिट पढ़ के और अपना काम इस साल के लिए चला सकते हैं अगर किसी विद्यार्थी के पास कंटिन्यूअम मैकेनिक्स वाला पेपर है तो। देखिए हुआ क्या कि मैंने जब फॉर्म अप्लाई होना स्टार्ट हुआ था यूनिवर्सिटी का, उस टाइम पर मैंने आपको कहा था कि जो विद्यार्थी मेरे से पढ़ रहा है वो कंटिन्यूअम मैकेनिक्स के लिए एज ए ऑप्शनल सब्जेक्ट, भाई IT and IE तो लेना ही लेना है, साथ में एडवांस न्यूमेरिकल एनालिसिस ले लिया, उसके अलावा एक पेपर और लेना था। तो कुछ बच्चों ने क्या किया कि कॉस्मोलॉजी वाला जो पेपर है वो ले लिया, किसी ने मैथमेटिकल प्रोग्राम वाला पेपर ले लिया, किसी ने कंटिन्यूअम मैकेनिक्स ले लिया, है ना। तो मैंने सिर्फ कंटिन्यूअम मैकेनिक्स पढ़ाया उसमें, तो वहाँ से आप 3 यूनिट जो उनमें से कोई 2 यूनिट अच्छे से कर लेना, आपका काम हो जाएगा।
इस प्रकार मैंने आपको MSc final year के लिए पांचों पेपर्स के most important question जो हैं वो करवा दिए हैं। अब आपको अपनी पढ़ाई अपने तरीके से करनी है, किस तरीके से आप पढ़ते हैं, किस तरीके से आप नहीं करते हैं, वो आप पे डिपेंड करता है। मोटिवेशन के लिए मैं बार बार आता रहूँगा। और आज 25 मई हो चुके हैं, आज से प्राइवेट वाले बच्चे जो हैं उनके पेपर स्टार्ट हो चुके हैं, तो एग्ज़ाम के अंदर ड्यूटी लगती है, तो मैं इतना टाइम जो है वो आप लोगों के लिए नहीं दे पाऊँगा। और अगर थोड़ा बहुत टाइम मैं निकाल पाता हूँ जैसे संडे वनडे का, तो फिर उसमें ये होगा कि MSc maths previous year के लिए टोपोलॉजी वाला एक पेपर होता है, टोपोलॉजी पेपर सेकंड, उसमें मैंने एक ही यूनिट करवाई है, तो उसमें एक यूनिट और विद्यार्थियों को कंप्लीट करवानी है ताकि वो 2000 सेक्शन 22 के अकॉर्डिंग अपना पेपर जो वो कंप्लीट कर सकें। ओके साथियों, तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। Thank you so much, have a good day.